इसमें इन ट्विन टावर्स के डिमोलिशन से जो भी एयर पॉल्यूशन होगा, जो भी नॉइज़ पॉल्यूशन होगा, उसके असेसमेंट की भी हमने पूरी तैयारी की हुई है। जो एयर पॉल्यूशन होगा उसके कंट्रोल के लिए वहाँ पर एंटी स्मोक गन्स डिप्लॉय की जा रही हैं।
आगामी 28 अगस्त को नोएडा के ट्विन टावर्स ढाए जाएंगे। इसके लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं, लेकिन इन दोनों ट्विन टावर्स को ढहाने के बाद वातावरण यानी प्रदूषण कितना फैलेगा, इसको लेकर उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड कितना तैयार है, क्या उसकी स्टडी है, हमारे साथ बात करने के लिए पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के मेंबर सेक्रेटरी अजय कुमार शर्मा जी हैं। सर, ट्विन टावर्स को गिराया जाना कितनी आप लोगों की तैयारी है, और इससे एक कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा एक पॉल्यूशन भी होगा, डस्ट नॉइज पॉल्यूशन भी होगा और वाइब्रेशन भी होगा, इतनी बड़ी बिल्डिंग गिराई जाएगी, कितनी तैयारियां हैं?
देखिए, इस तरह की घटना प्रदेश में पहली बार हो रही है और इसमें इन ट्विन टावर्स के डिमोलिशन से जो भी एयर पॉल्यूशन होगा, जो भी नॉइज़ पॉल्यूशन होगा, उसके असेसमेंट की भी हमने पूरी तैयारी की हुई है। और जो एयर पॉल्यूशन होगा उसके कंट्रोल के लिए वहाँ पर एंटी स्मोक गन्स डिप्लॉय की जा रही हैं। और इसी साथ साथ जो मैकेनिकल स्वीपिंग मशीन्स हैं वहाँ आसपास की जितनी रोड्स हैं वहाँ पर तैनात की जाएंगी। और इसके अलावा मैनुअल लेबर्स भी वहाँ पर 200 के आसपास मैनुअल लेबर्स भी रखे जाएंगे जो रोड्स की सफाई करेंगे। साथ ही जो इससे air pollution, ambient air quality में जो भी इम्पैक्ट आएगा उसके असेसमेंट के लिए हमारे दस, आठ मैनुअल स्टेशंस हमने वहाँ पर 500 मीटर और 1 किलोमीटर की दूरी पर डिप्लॉय किए हैं। और सेक्टर्स 125 और 116 में जो हमारे continuous air quality monitoring stations हैं वो भी उसकी लगातार मॉनिटरिंग करेंगे, जिससे हमें डेटा प्राप्त हो सकेगा कि पीएम टेन और पीएम टू पॉइंट फाइव की मात्रा में कितनी वृद्धि हुई है।
सर, ये जो जब पीएम टू पॉइंट फाइव और टेन की जो वृद्धि की बात कर जा रही है, इसको लेकर के स्टडी होगा कि कितना, कौन सा पार्टिकल ज्यादा होगा, कौन सा ज्यादा खतरनाक होता है, इसके लेकर के क्या तैयारियां हैं, कितनी स्टडी है?
देखिए, जो भी वहाँ से पीएम टू पॉइंट फाइव और पीएम टेन धूल में उपस्थित होगा उसके कंट्रोल के लिए हालांकि पूरी व्यवस्था कर ली गई है, तथापि हम लोग ये देखेंगे कि उस व्यवस्था की कितनी एफिकेसी कितनी है और उसकी मात्रा में कितनी वृद्धि हुई है, तो उसके आधार पे हमारी आगे की जो भी हम लोग है वहाँ पर आगे, आगे जो उसके बाकी उसके जो मेजर्स हैं वो हम लोग अडॉप्ट करेंगे।
सर, एक सवाल ये कि जब इतनी बड़ी बिल्डिंग गिराई जाएगी तो जाहिर है कि बहुत नॉइज पॉल्यूशन भी होगा और वाइब्रेशन भी बहुत होगा, और आसपास बड़ी बिल्डिंग्स हैं, तो एक अंदेशा कि आसपास की बिल्डिंग में क्रैक ना आ जाए और नॉइज पॉल्यूशन होगा तो तमाम बुजुर्ग लोग भी वहां पे रहेंगे, तो एक नॉइज की वजह से भी कहीं कुछ अप्रिय घटना की।
देखिए, नॉइज़ पॉल्यूशन के कंट्रोल के लिए हमने तो वहाँ पर अपने सेंसर लगाएंगे। हमने जो 300 मीटर का नो मैंस जोन बनाया गया है उसके बियॉन्ड हमने अपने सेंसर्स लगाए हुए हैं और उसका भी हम लोग वहाँ पर मॉनिटरिंग करेंगे। इसके अतिरिक्त वहाँ पर जो अर्थ में उसके जो वाइब्रेशंस होंगे उसके मॉनिटरिंग के लिए सीबीआरआई रुड़की भी वहाँ पर पूरी अपनी टीम के साथ तैयारी से रहेगी। वो पूरी एक स्टडी करेंगे, वो लोग पूरा डेटा इकट्ठा करेंगे, उसके बाद पूरी स्टडी करेंगे कि अर्थ में क्या वाइब्रेशंस हुए हैं और नॉइज़ का बाकी डेटा वो हमसे लेंगे।
सर, एक जो डस्ट की बात हो रही है, जो डस्ट पार्टिकल्स होंगे, तो डस्ट पार्टिकल्स में कहा जा रहा है कि जो जो ज़मीन में गिर जाएगा, भारी पार्टिकल्स होंगे तो ज़मीन में गिर जाएंगे, लेकिन जो हल्के पार्टिकल्स, जिसको अगर हम टेक्निकल भाषा में कहें तो 2.5 माइक्रोन से कम वाले, उनको लेकर के, क्योंकि कहा जाता है कि वो अगर इससे कम माइक्रोन्स के होंगे तो वो फेफड़े में चले जाते हैं, उसके लिए क्या स्टडी?
देखिए, हम लोगों का पूरा प्रयास ये है कि हम जो भी वहाँ पर एक किलोमीटर तक जो भी रोड्स हैं या बाकी हैं वहाँ पर एंटी स्मोक गन्स डिप्लॉय की गई हैं और जो रोड्स पर डस्ट आएगी उसके क्लीनिंग के लिए मैकेनिकल जो हमारे मैकेनिकल स्वीपिंग मशीन्स हैं वो भी डिप्लॉयड हैं और मैनुअल भी लगभग 200 की फोर्स रहेगी लेबरर्स की जो उसको तो हटाने का काम करेंगी। इसके अलावा वहाँ पर 100 टैंकर्स वहीं पर तैनात रहेंगे जो रोड्स को धोने का काम करेंगे या हॉर्टिकल्चर जो भी वहाँ पर छोटे पेड़ हैं उनके वॉशिंग का भी काम साथ रहेगा, साथ साथ होता रहेगा, जिससे कोई भी एयर पॉल्यूशन पीएम 2.5 या पीएम 10 का जो प्रवाह है उसके बाद ना हो सके।
कितनी देर लगेगी इस पूरी इमारत को गिरने में, विस्फोट होने में?
देखिए, जो अभी तक थर्ड पार्टी जो ने हमें जो डेटा दिया है वो उनका कहना है कि 7 से 9 सेकंड में विस्फोट हो जाएंगे, विस्फोट हो जाएंगे और 15 से 20 सेकंड में पूरी बिल्डिंग नीचे आ जाएगी।
15 से 20 मिनट,
हाँ, 15 से 20 सेकंड में पूरी बिल्डिंग नीचे आ जाएगी।
सात से 9 सेकंड में विस्फोट हो जाएंगे और फिर 15 से 20 सेकंड में, है?
जी जी हाँ जी,
तो मतलब एक मिनट से कम के वक्त में पूरी बिल्डिंग गिर जाएगी।
जो उन्होंने डेटा, डेटा दिया है उसके हिसाब से
एक बार फिर से एक बार डेटा बताते हैं।
उनका कहना है कि 7 से 9 सेकंड में जो विस्फोटक उन्होंने लगाए हैं वो विस्फोटक विस्फोट हो जाएंगे और 15 से 20 सेकंड में पूरी बिल्डिंग नीचे आ जाएगी।
सर, उत्तर प्रदेश पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के लिए ये जो ट्विन टावर का ढाया जाना एक पहली बार एक ऐसी घटना हो रही है, तो एक कहा जाए कि एक बड़ा स्टडी का टाइम भी है, रिसर्च करने का भी टाइम है।
देखिए, रिसर्च तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट तो है ही, लेकिन हमारे उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि जो उससे एयर पॉल्यूशन होगा उसका कंट्रोल हम लोग कितना बखूबी कर पाते हैं। और इसके लिए नोएडा अथॉरिटीज़ के साथ में हमने पूरा कोऑर्डिनेट कर रखा है कि जो भी measures air pollution, ambient air quality में जो इम्पैक्ट इसका एडवर्स इम्पैक्ट आएगा उस, उसको कंट्रोल करने के लिए जो भी हो सकता हो, इसलिए एंटी स्मोक गन्स हैं, टैंक, पानी के टैंकर्स हैं, उनकी रोड्स जो ऑटोमेटिक इनके, इनके मैकेनिकल स्वीपिंग मशीन्स हैं वो सब इन प्लेस लगाई गई हैं। मैनुअल लेबर्स भी 200 लेबर्स खाली रोड की सफाई करते रहेंगे वहाँ पर।
एक आखिरी सवाल है कि जो मटेरियल निकलेगा जो बिल्डिंग ढहने के बाद, उसका क्या होगा?
एक असेसमेंट ये किया गया है कि पूरे इस बिल्डिंग के डिमोलिशन से लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार मीट्रिक टन सीएनडी वेस्ट जनित होगा, तो जिसमें लगभग पचास हज़ार मीट्रिक टन तो उसी को लेबल करने में ये इस्तेमाल करेंगे और बाकी जो कंस्ट्रक्शन डिमोलिशन वेस्ट है उसमें से स्टील को निकाल करके ये इसको जो सीएनडी वेस्ट फैसिलिटी है नोएडा में कार्यरत है वहाँ पर इसको प्रोसेस करेंगे और बाकी एक दिल्ली में जो पांच फैसिलिटीज़ हैं वहाँ ये टाइप कर रहे हैं, वहाँ प्रोसेस करने के बाद इसको इसका निस्तारण करेंगे, जो भी नियमानुसार निस्तारण उसका करेंगे उसका।
धन्यवाद सर। ये थे हमारे साथ यूपी पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के मेंबर सेक्रेटरी अजय कुमार शर्मा जी, जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि कैसे नोएडा के ट्विन टावर को ढहाने के लिए इंतजाम किए गए हैं और किस तरीके से पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने उस टावर को ढहाने के बाद जो इम्पैक्ट होगा उसके लिए भी तैयारियां की हुई हैं। कैमरा पर्सन संदीप के साथ संतोष कुमार।